अफगानिस्तान में दो साल से भी ज़्यादा समय से राज कर रहे तालिबानी आतंकियों को बड़ा झटका लगा है। UN में एक बड़ा हंगामा मचा और पाकिस्तान ने सबसे बड़ा धोखा दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत को क्या अब मिलेंगे ताबड़तोड़ ऑर्डर, क्योंकि बहुत सारे देश भारत की तरफ इस वक्त दौड़े हैं। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अफगानिस्तान में दो साल से भी ज्यादा समय से राज कर रहे तालिबानी आतंकियों को एक बड़ा झटका लगा है। UN की शक्तिशाली समिति ने लगातार तीसरी बार तालिबानी सरकार की सदस्यता के दावे को खारिज कर दिया है। ये तो पता था कि UN ऐसा एक्शन लेगा, लेकिन जो हुआ है वो एकदम से अलग है। इस सदस्यता के बाद ही UN में तालिबानी राजदूत को मान्यता मिल पाती। इससे तालिबानी सरकार को एक बार फिर से दुनिया में शामिल होने के लिए निराशा हाथ लगी है। वहीं तालिबान को इस बार पाकिस्तान की सरकार से भी झटका लगा है, जो वैश्विक मंचों पर अफगान सरकार के प्रवक्ता के रूप में काम करती है। माना जा रहा है कि टीटीपी को लेकर चल रही तल्खी की वजह से पाकिस्तान ने तालिबान से अपने हाथ खींच लिए हैं। तालिबानी आतंकी अगस्त 2021 में अशरफ गनी सरकार को सत्ता से हटाकर खुद अफगानिस्तान में काबिज हो गए। इसके बाद से वो प्रयास कर रहे हैं कि किसी तरह से दुनिया से उन्हें मान्यता मिल जाए। इसी वजह से UN में वो अपना राजदूत तैनात करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें अब तीसरी बार निराशा हाथ लगी है। तालिबान सरकार ने सुहैल शाहीन को UN में अपना राजदूत नियुक्त किया है, जो पहले उसके कतर कार्यालय के प्रवक्ता रह चुके हैं। संयुक्त राष्ट्र के पैनल ने तालिबान के इस ताज़ा अनुरोध को खारिज कर दिया है। अब तालिबान को ये झटका क्यों पड़ा है, तो आपको बता दें, इस समिति में यूएनएससी के तीन अस्थायी सदस्य देश रूस, चीन और अमेरिका के प्रतिनिधि शामिल थे। गुरुवार को न्यूयॉर्क में समिति की बैठक हुई। इसमें फैसला लिया गया कि तालिबानी प्रतिनिधि को स्वीकृति नहीं दी जाएगी। उन्होंने इसका हवाला दिया कि अफगानिस्तान की अंतरिम सरकार को भी अभी दुनिया भर में मान्यता नहीं मिली है। UN के इस कदम को तालिबान सरकार के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है, जो लगातार प्रयास कर रही है कि किसी तरह से वैश्विक मान्यता हासिल हो जाए। UN के इस फैसले के बाद अब तो ये तय हो गया कि नासिर अहमद फैक ही UN में अफगानिस्तान के प्रतिनिधित्व करते रहेंगे, जिसकी नियुक्ति अशरफ गनी सरकार ने की है। UN ने जोर देकर कहा कि तालिबान को तभी मान्यता मिलेगा जब वो महिलाओं को अधिकार देगा, समावेशी सरकार बनाएगा और वैश्विक जिम्मेदारियों का पालन करेगा। तालिबान को अपनी इस पहल में चीन का भी साथ नहीं मिला, जिसके साथ वो इन दिनों बहुत ही तेजी से अपने रिश्ते मजबूत कर रहा है। इस बीच पाकिस्तान जो पहले चाहता था कि तालिबान को UN में सीट मिले, अब उसने भी हाथ पीछे खींच लिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि वो रिश्तों के ताज़ा हालात को देखते हुए तालिबानी राजदूत को मान्यता देने का सपोर्ट नहीं करेगा। तालिबान और पाकिस्तान के बीच टीटीपी आतंकियों को लेकर हालात बहुत तनावपूर्ण हो गए हैं। खैर, पाकिस्तान और तालिबान के बीच हालात कैसे हैं ये किसी से छिपा नहीं है। रोज हमले हो रहे हैं और लगभग रोज कहीं ना कहीं कोई ना कोई कांड हो रहा है। ऐसे में तालिबान से पहले से ही नाराज है पाकिस्तान, तो सपोर्ट करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से कहा है कि जो टीटीपी के टेररिस्ट हैं उन सबको आप हमें हैंडओवर कर दो। अब हैंडओवर क्यों कहा है तो आपको बता दें, कहा जा रहा है कि पकड़े जा रहे हैं तालिबान सरकार के द्वारा बहुत सारे टीटीपी के लोगों को। जब ऐसा हो रहा है तो पाकिस्तान कह रहा है तो फिर उन्हें दो हमें, और दोनों के बीच टेंशन अभी भी मौजूद है। ऊपर से अफगानिस्तान नाराज इसलिए भी है क्योंकि बहुत सारे लाखों अफगानियों को निकाला जा रहा है। ऐसा नहीं है कि दोनों के बीच में बातचीत होने की कोशिश नहीं हो रही है, पर आपको बता दें, कहा जा रहा है कि तालिबान का ये कहना है कि आप मौलाना रहमान को सामने लाओ और इसके बीच में मध्यस्थता कराते हैं, अब जो फैसला होगा वो देखा जाएगा। खैर, ऐसा लगता नहीं है इतनी जल्दी शांति होगी, क्योंकि तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, यहाँ पर पहले से ही बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे गुट हैं। ऐसे में ये सारे गुट मिलकर एक फैसला लेंगे ऐसा लगता नहीं है। खैर, तालिबान की एक बड़ी चाहत थी कि वो यहाँ पर सरकार बनाए, पर पाकिस्तान तो अब ऐसा लगता है जैसे एकदम खुलकर पीछे पड़ गया है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। पाकिस्तान ने तो यहाँ तक मांग कर दी यूएन से कि इनके पास कहाँ से आए हैं हथियार, इसकी भी जांच करो और बताओ कि आखिरकार ये हथियार लेकर कहाँ से आए हैं इतने भारी भरकम, और जांच की रिपोर्ट सामने रखी जाए। खैर, पाकिस्तान तालिबान के बीच जहां ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, और ये खबर निकल कर आ रही है भारत के लिए। हमने आपको बताया था कि हाल फिलहाल में भारत ने एक ऐसा परीक्षण किया जिस तरीके का परीक्षण करने वाला भारत पहला देश बन गया। आपको बता दें, और वो क्या था? वो ये था कि आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने एक साथ चार मिसाइलों को मार गिराया था और ये देखने में ही बहुत रोचक था। आपको बता दें, भारत को इतनी बड़ी सफलता मिली जिसने पूरे देश का मान बढ़ा दिया। भारत ने वो कर दिखाया जिसे दुनिया में अभी तक कोई नहीं कर सका था। अमेरिका, रूस, चीन, इजराइल, भारत ने सबको पीछे छोड़कर नंबर वन बन गया भारत। भारत ने ऐसा डिफेंस सिस्टम तैयार कर लिया जो एक साथ चार टारगेट को मार सकता है। और आपको बता दें, आकाश ने हवा में उड़ने वाले चार अलग अलग दिशाओं से आने वाले ऑब्जेक्ट को एक साथ चार मिसाइलों से उड़ा दिया और इस तरीके का परीक्षण करने वाला भारत दुनिया का पहला देश बन गया। आपको बता दें, Bharat Dynamic Limited short range surface to air defence missile system, जिसका मुख्य काम हवा से आने वाले किसी भी खतरे को हवा में ही खत्म करना है, ये सिस्टम दुश्मन के हवाई हमले से एक बड़े इलाके की रक्षा कर सकता है। बीडीएल के मुताबिक Akash weapon system group mode या ऑटोनोमस मोड में एक साथ कई टारगेट को निशाना बना सकता है। ये पूरा सिस्टम एक चलती फिरती गाड़ी पर असेंबल किया जा सकता है और ये अब दुनिया भर में चर्चा का वजह तो बना ही, साथ ही साथ अब कई सारे देश हैं जो भारत को ऑर्डर दे रहे हैं और इनमें से दक्षिण अमेरिका, मिडिल ईस्ट, अफ्रीका, कई सारे देशों का नाम आ रहा है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, कहा जा रहा है कि आकाश मिसाइल सिस्टम ने बहुत ही ज़्यादा देशों को आकर्षित कर लिया है और इनमें ब्राज़ील, इजिप्ट, अफ्रीका और इसके अलावे कई दोस्त देश हैं। जिस तरीके से भारत के सिस्टमों की मांग बढ़ रही है, कहा जा रहा है कि भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला है। वैसे तो आर्मेनिया के साथ जो डील हुई है ये 6000 करोड़ की डील है। इसके अलावे अब बहुत सारे देश लाइन पर लग रहे हैं और कहीं ना कहीं ये भारतीय डिफेंस मार्केट की बहुत बड़ी जीत मानी जा रही है, क्योंकि बेरासी प्रतिशत तक कहा जा रहा है इसमें ऐसे कंपोनेंट लगे हैं जो भारतीय हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।